Welcome to Study Companions चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बाल आइकान पर क्लिक करें ताकि फ्यू चैनल प्लोज होने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए असलाम नेकम स्टुडेंट, how are you? I hope you will be fine So class 9 look at unit number 3 demand यानि तलब Look at question number 3 today या अपने long question start किया हूए और आज question number 3 start करते हैं What factors other than price bring changes in the quantity demanded? यानि तलब पर असर अंदाज होने वाले दीगर वामिन आपने बताने हैं The answer is factors affecting demand other than prices These are numerous other factors than the price of a commodity which affected demand यानि कदूने तलब के मताबिक किसी शेय की कीमत में तबदीली होता है तलब में तबदीली के लावा चंद और वामें भी तलब में तबदीली के लावा चंद और वामें भी तलब में तबदीली या जो के दरजाल है Number 1 पर आ जाता है Liking or Disliking यानि पसंद और ना पसंद If you like chocolate your friend may like ice cream Preference or taste are important in determining our willingness to buy different types of goods The demand for many goods such as clothing and hair style changes frequently as fashion change People plan to buy more at the same price if they are in fashion यानि अगर आपको chocolate पसंद है तो आपका दोशाद ice cream पसंद करता है और किसी भी शेयर की ख्वाहिश करने में इंसान की जाती तरजीह आतों पसंद अप एहम किर्दार अदा करती है वह उसी शेयर की तलब मसलन कपड़े या बालों का अंदास fashion के पताबी तबदील होता है गोया लोग कीमत की तबदीली के बगार तलब में भी तबदीली ले आते है नमबर सेकिंड पर आ जाती है बात income यानि आमदनी की An increase in income will also cause an increase in our demand for most of the goods for example An increase in income will increase our demand for clothing यानि वह इसी शेयर की जे मिकदार तलब आमदनी के बढ़ने से बढ़ जाती हौail है इसे लोगाया की मिकदार तलब आमदनी के बढ़ने से बढ़ जाती है उनको normal अश्या कहा जाता है लेकिन पुछ हालाँ में इसके बराख्स हुथता है मसला अगर आमदरी के बढ़ने से अश्या की कम तलब हो तो ऐसी अश्या को गटी अश्या का जाता है नेक्स बात करते हैं एक्सपेटेशन यानि तवक्वाथ की अब उससे क्या मुराद है सबसे पहले देखते हैं अगर लोगों को अंदेशा हो के चीनी की कीमत भढ़ जाएगी तो लोग ज्यादा चीनी हरीतना शिरू कर देंगे ताके सखीरा कर सकें अब आत करते हैं पॉपुलेशन यानि अबादी की की कीमतों में यहां पर तीन तरह से तक सीम की गई है वह क्या का नबर वन पर आ चाती है सबसेट्यूट गूर्ट यानि नेमल बदल अश्या वह कौन को थी हैं के सबसेट्यूट गूर्ट्स प्रोडेक्स आ रिलेटिद विद इच अधर इन सच आ वेड़ आट आराइज इ इन यहां नेमल बदल अश्या की किसमें अगर एक शाय की किमत चड़ेगी तो मुर्गी के गोश्की मिगदार तलब बढ़ेगी यहां मुर्गी का बख्रे के जो गोश्क है मुद्बादल भी और सुस्ता भी है next बात आ जाती है complimentary goods यानि तक्मिली अश्या की अब वो क्या है in case of complimentary goods products are related with each other in such a way that arising the price of one will decrease the demand for the other similarly decreasing price of one will increase the demand for the other for example an increase increase in price of tennis ball will decrease the demand for tennis rocket यानि इसमें बात करें कि तक्मिली अश्या की कीमत में की किसम में अगर एक श्या की कीमत चरती है तो इसके साथ इसमाल होने वाली दूसरी श्या की मिगदार तलब गिरती है अगर टैनिस बाल की केमट चड़ेगी तो टैनिस रैकेट की मिगदार तलब गिर जाएगी तो इससे बात करते हैं नमर C पे independent goods यानि खुदमुक्तार श्या कौन कौन सी है यानि खुदमुक्तार श्या की किसम में अगर एक श्या की कीमत में जाफ़े से किसी दूसरी खुदमुक्तार श्या की मिगदार तलब में तदीली नहीं होती मिसाल के तोर पे की कीमत बढ़ने से गाड़ी की मिगदार तलब है कोई जाफ़ा नहीं होगा यानि असर नहीं पड़ता है अब बात होती है क्लाइमेट कंडिशन यानि मौसमी हलात की During the summer season, the demand for ice will increase while it will decrease in summer. Similarly, the demand for air conditioner increases in summer but decreases in winter. यानि अगर मौस में घरम होता है तो उसमें बरफ की मिगदार तलब भर जाती है. जबके सर्द मौस में बरफ की मिगदार तलब कम होती है, इस तरह से एर केडिशनर की तलब गर्मियों में ज्यादा हो सदियों में काम होगी. अब यहां पर बात क्या हो रही है, यह कह रहे हैं, कि कभी-कभी नई मालूमात के नतीजे में, यह किसी शया की मिगदार तलब तदील होती है. अब अगर कागज और कलम की बचाए कम्पूटर पर किताब जल्दी और बेतर तरोड पर लिखी जातकती है, तो कम्पूटर की मिगदार तलब में इसाफा होगा. So, learn question number three, all the points and write down your copies. Thank you. Do like and comment on video and don't forget to share and subscribe. Study Companions. Thank you.